हाय, आज मैं उस डेवलपमेंट पे बात करने की कोशिश कर रहा हूँ जिसने दुनिया और दुनिया के लोगों को बहुत ही उम्मीद कर दिया है। Pfizer ने जिस तरह से अनाउंस किया है कि उन्होंने जो ड्रग बनाई है और वो वैक्सीन कोरोना वायरस को प्रिवेंट कर सकती है। ट्रायल के मराहिल भी पूरे कर चुके हैं और उनका कहना है कि 90 परसेंट वो बिल्कुल रेडी है वैक्सीन और 90 परसेंट लोगों को वो प्रिवेंट करा सकती है, कोरोना ना होने से बचा सकती है और अगर हो भी गया है कोरोना तो वो उसको क्योर कर सकती है। ई डेवलपमेंट पे आज डॉन ने एक एडिटोरियल लिखा है जो एडिटोरियल बहुत ही जामे है। उसने उस एडिटोरियल में कुछ ऐसे सवालात को एड्रेस करने की कोशिश की है जो बहुत ही अहम सवाल हैं और उसने मुल्क और ममालिक और ख़ासतौर पर पाकिस्तान को ये बात पहले बताने की कोशिश की है कि आपको कौन से इकदामात पहले उठाने होंगे। अगर Pfizer को एफ डी ए अप्रूव कर देता है तो पाकिस्तान और दूसरे ममालिक का कौन से मुश्किलात का सामना होगा, वो उन सारे सवालों को आज डॉन ने अपने एडिटोरियल में एड्रेस करने की कोशिश की है। हाँ, एक तरफ सारी दुनिया और मेडिकल एक्सपर्ट्स इस डेवलपमेंट को सेलिब्रेट करते दिखाई दे रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ ये सवाल भी उठ रहा है कि किस तरह से ये वैक्सीन बहुत सारे लोगों तक पहुंच पाएगी, क्योंकि ये वैक्सीन सात बिलियन सात बिलियन सेवन बिलियन पर्सन लोगों तक पहुंचना कोई इतना आम चैलेंज नहीं होगा और इतना ही बहुत मुश्किल काम होगा। तो ये किस तरह से सारे लोगों तक पहुंच पाएगी, वो कौन से रीजन्स होंगे जहां पर ये वैक्सीन सबसे पहले पहुंचेगी, वो कौन से लोग होंगे जो इस वैक्सीन से सबसे पहले मुस्तफ़ीद होंगे और इस वैक्सीन की कॉस्ट क्या होगी, ये वैक्सीन किस तरह से दूसरे ममालिक को पहुंचाई जाएगी, कौन सी टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी जो ये वैक्सीन देने के लिए या लेने के लिए उन ममालिक को करने पड़ेंगे दूसरी उन कंपनियों के साथ। ये सारे सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि कोरोना की वबा के दौरान और कोरोना वबा के से पहले भी, पर कोरोना वबा के बाद ऐसे भी ममालिक सामने आए जिनकी इकोनॉमी बहुत ही पीछे चली गई। तो ये सवाल उठ रहे हैं कि वो ममालिक जो सबसे बहुत पीछे चल चु, जा चुके हैं, क्या वो इस वैक्सीन को मुफ्त में हासिल कर सकेंगे या नहीं। इस मुश्किल सवालातों के साथ साथ मेडिकल एक्सपर्ट्स एक दूसरे सवाल पर भी गौर कर रहे हैं कि इस वैक्सीन को, इस ड्रग को किस तरह से स्टोर किया जा सकता है, क्योंकि साधारण ड्रग्स तो स्टोर हो सकती हैं दूसरी जगहों पर, पर ये ड्रग साधारण ड्रग नहीं है, मतलब कोई आम ड्रग नहीं है, तो इसको स्टोर करना भी बहुत मुश्किल और चैलेंजिंग साबित हो सकता है। मेडिकल एक्सपर्ट्स का मानना है और कहना है कि ये ड्रग स्टोर करने के लिए आपको अल्ट्रा कोल्ड रेफ्रिजरेटर्स की ज़रूरत पड़ेगी। अल्ट्रा कोल्ड रेफ्रिजरेटर्स की ज़रूरत मतलब आपको वो रेफ्रिजरेटर्स की ज़रूरत पड़ेगी जो माइनस सेवेंटी फाइव सेल्सियस तक टेम्परेचर जिनका होना चाहिए। आप अंदाज़ा कर लें माइनस सेवेंटी फाइव सेल्सियस तक टेम्परेचर का ऐसा कोई रेफ्रिजरेटर मुश्किल ही कोई पाकिस्तान में पाया जा मिलता हो या हम देखते हों। मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई रेफ्रिजरेटर पाकिस्तान में होगा इस वक्त। तो क्लिनिक्स में पाए जाते हैं, मेडिकल हॉस्पिटल्स में पाए जाते हैं, जहाँ पर दूसरे किस्म की, दूसरे अकसाम की ड्रग्स अंदर रखी होती हैं, पर ये कोरोना की जो ड्रग है, जो वैक्सीन है, वो इन साधारण और आम से रेफ्रिजरेटर्स में नहीं स्टोर की जा सकती। तो उसके लिए एक अल्ट्रा कोल्ड स्टोरेज की ज़रूरत है। कोल्ड स्टोरेज जैसे मुश्किल चैलेंज के साथ साथ उससे भी जो बड़ा और ख़तरनाक चैलेंज है और जो ख़ास तौर पर तरक्की पज़ीर ममालिक जिस तरह से पाकिस्तान है उनको फेस करना पड़ेगा, वो ये है कि ये वैक्सीन दो मराहिल में आपको इंजेक्ट की जाएगी। मतलब एक एक बार आपको ये वैक्सीन का एक डोज़ लगेगा और तीन हफ्तों के बाद इस वैक्सीन का दूसरा डोज़ आपको लेना पड़ेगा। तो ये भी एक बड़ा मुश्किल सा मरहला होगा। ज़ाहिर सी बात है, वैसे पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ आप देखते हैं कि कितनी मुश्किल से लोगों को वैक्सीन्स मिल पाती हैं, तो ये किस तरह से ये सारे मामला चल पाएंगे, क्योंकि हम इस तरह की वैक्सीन्स जो का सिस्टम होता है उससे बहुत ही अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। जिस तरह से हमने सिंध में देखा था हेपेटाइटिस के लिए एक ख़ास प्रोग्राम शुरू किया था और फिर भी वो हेपेटाइटिस पर पाँच सात आठ दस साल काम करने के बाद भी हेपेटाइटिस को रोक नहीं पा रहे हैं। तो ये तो कोरोना है, ये तो उससे ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। सारे चैलेंजों के साथ साथ पाकिस्तान में एक सबसे बड़ा चैलेंज ये भी है कि ये जो वैक्सीन है वो किस तरह से इंजेक्ट की जाएगी, क्योंकि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी आबादी ये भी समझती है कि ये कोरोना वायरस या वबा या प्लेग जो भी है ये असल में ऐसी कोई बात है नहीं, ये एक हाथ का बनाया हुआ ड्रामा है। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ और डॉन भी इसीलिए ही ये मेंशन कर रहा है वहाँ पर, क्योंकि पाकिस्तान में जिस तरह से पोलियो वर्कर्स के साथ जो सलूक किया जा रहा है और जिस तरह से मुश्किलात को सामना है उन पोलियो वर्कर्स को जो पोलियो के कतरे पिलाते हैं छोटे छोटे बच्चों को कि वो माजूर होने से बच जाएं, तो उनके साथ जो रवैया इख्तियार किया जाता है हमारे कम्युनिटीज़ में, तो ये भी उसी को नज़र में रखते हुए ये सामने आ रहा है कि शायद ये मुश्किल हो जाए पाकिस्तान जैसी सोसाइटी में कोरोना को वैक्सीन को इंजेक्ट करना। इख्तिताम पर ये बात करना बहुत ही लाज़मी है कि ये वैक्सीन आज नहीं तो कल हमारे पास आ जाएगी। तब तक आप अपना और अपने घर वालों का और अपने दोस्तों का और जो भी आपकी कम्युनिटी है, जो भी आपके सर्कल में जो भी लोग हैं उनका ख्याल रखें और कम से कम बाहर जाने, बाहर जाएं और बाहर जाने से गुरेज़ करें। और जो भी शादियां हैं और जो भी इस तरह की सोशल गैदरिंग्स हैं उसमें जो भी एस ओ पीज़ हैं उन पर अमल दरामद करें। शुक्रिया।